तो 18 नवंबर को Skyroot ने अपना प्रारंभ मिशन आरंभ किया, फिर वो रॉकेट घूमने लगा। क्यों? उसके बाद उस रॉकेट से कुछ तो निकला कैमरा के सामने, ये क्या है? और एक फन फैक्ट, ये होगा इस वीडियो के चार पार्ट्स, चलिए जानते हैं। तो isro ने इसकी लाइव स्ट्रीम की, उनके फैसिलिटीज में हुआ ये। Skyroot ने भी शेड्यूल किया था अपना स्ट्रीम। ये जो लॉन्च है वो isro के एस आर सी यानी साउंडिंग रॉकेट कॉम्प्लेक्स से हुआ। ये जो पार्ट है शार में, यहाँ से साउंडिंग रॉकेट जैसे रोहिणी वगैरह लॉन्च किए जाते हैं। रॉकेट की बात कर लेते हैं, ये रॉकेट था vikram s या वी के एस। ये कस्टम रॉकेट है Skyroot का। करीब सिक्स मीटर्स टॉल है, zero point three seven metres diameter, half a ton से थोड़ा ज़्यादा वेट है इसका, five forty five K G. Kalam eighty जो है इसका मोटर का नाम है, ये seven tons of peak thrust produce करता है वैक्यूम में। और Skyroot ने कहा था कि इसकी पीक वेलोसिटी मार्क फाइव होगी, जो एक हाइपरसोनिक रिजिम में आती है। एक और इंपॉर्टेंट चीज़ जो काफ़ी लोगों को नहीं पता थी इस मिशन के साथ, ये जो लॉन्च था वो एक सब ऑर्बिटल लॉन्च था। मतलब ये रॉकेट कोई सैटेलाइट्स कैरी नहीं करेगा जो स्पेस में डिप्लॉय होंगे या छोड़े जाएंगे, ये पेलोड्स कैरी करेगा, सैटेलाइट्स नहीं बोल सकते क्योंकि ऑर्बिट नहीं जा रहे। जो रॉकेट से अटैच्ड होंगे, ये रॉकेट ऊपर जाएगा और फिर नीचे आके डिस्ट्रॉय हो जाएगा सी में। अब आप बोलोगे ये सब क्यों, इसका क्या फायदा है? वेल, क्योंकि ये पेलोड्स इंपॉर्टेंट एक्सपेरिमेंट्स है कुछ कंपनीज के, कुछ लोग स्पेस में कुछ टेस्ट कर रहे हैं। तीन पेलोड्स थे उसके ऊपर इलेक्ट्रॉनिक। तो रॉकेट जैसे ऊपर जाएगा, ऊपर जाते जाते डेटा कलेक्शन स्टार्ट होगा एक्सपेरिमेंट्स के ऊपर और फिर ये रिले किया जाएगा, ट्रांसमिट किया जाएगा वापस हेडक्वार्टर्स पे। ऐसे ही isro के रोहिणी रॉकेट वगैरह होता है जो मैं आपके स्क्रीन के ऊपर दिखा रहा हूँ। इसके बजाय शायद कुछ तीन सौ हेलो स्पेस कार्ड्स थे जो स्पेस एक्स, सॉरी स्पेस एक्स नहीं, Skyroot के लोग और isro और इन स्पेस के लोगों ने साइन वगैरह किए थे जो वो रॉकेट के साथ भेजे। पर उससे भी ज़्यादा एक और इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है इस लॉन्च का, जो है कि Skyroot जब अपना मेन ऑर्बिट वाला रॉकेट vikram वन लॉन्च करेगा अगले साल कभी, तो तब उस रॉकेट के काफ़ी सारे चीज़ें इस रॉकेट के थ्रू टेस्ट हो जाएंगे या हो गए, सॉरी। देखो जैसे काफ़ी सारे चीज़ें होते हैं राइट, जैसे लॉन्च कंप्यूटर्स, एवियोनिक्स वगैरह, आपका आपका जो टेलीमेट्री जो आप पास कर रहे हो रॉकेट से पैड तक कि हम कहाँ हैं, कितना स्पीड है, कम्युनिकेशन, आपका ट्रैकिंग, आपका inertial navigation system, onboard cameras, ये सब इस रॉकेट के थ्रू ऑलरेडी टेस्ट हो गया vikram वन का। तो जब Skyroot Vikram वन लॉन्च करेगा उन्हें आधे चीज़ें का टेंशन नहीं होगा क्योंकि वो काफ़ी सारे चीज़ें टेस्ट हो गए इस रॉकेट के साथ या उनके डेरिवेटिव्स तो टेस्ट हो गए। इसे एक स्टेपिंग स्टोन समझो बड़े लॉन्च से पहले छोटी चीज़ें समझने में। अभी जैसे मैंने बोला ये स्ट्रीम isro के कैमरास के थ्रू था तो कुछ खास नहीं था क्वालिटी, बट Skyroot ने खुद के कुछ वीडियोस रिलीज किए जो मैं बैकग्राउंड में प्ले करते रहूंगा। अभी एक और इंटरेस्टिंग चीज़ थी कि लॉन्च किट होने से पहले, लॉन्च होने से पहले कमेंट्री वाले काफ़ी सारे टेक्निकल बातें कर रहे थे, जैसे एजीमत और लॉन्च एंगल, जो इंटरेस्टिंग था। आप ये देख सकते हो राइट, लॉन्च के लॉन्च पैड के ऊपर आपको एंगल दिख रहा है, ये हाइड्रोलिक्स जैसे कुछ दिख रहा है। वेल ये इंपॉर्टेंट है। देखो क्या होता है, ये रॉकेट छोटा है तो।
इसे विंड इजीली अफेक्ट कर सकता है। तो इंपॉर्टेंट है कि आप विंड मेजर करें जो ये बलून्स वगैरह भेज के करते हैं लॉन्च से पहले, और फिर विंड के हिसाब से आपका जो लॉन्च का एंगल है, मतलब कितना ऊपर नीचे फेस करेगा, और एजिमथ, एजिमथ मतलब कहाँ फेस कर रहा है समझो ये rocket, angle plane to ground, anyways आपको फिर वो एजिमथ उसके हिसाब से एडजस्ट करना होगा ऑप्टिमल मिशन के लिए। तो वही एक्सप्लेन करते हो लाइव स्ट्रीम में कि ये सब किया है करके स्ट्रीम पहले लॉन्च से पहले। अब ये टेक ऑफ हुआ, फिर लॉन्च हुआ, काफी खूबसूरत टेक ऑफ, बहुत जल्दी पैड से गया है, छोटा रॉकेट, बहुत सारा ट्रस्ट, एकदम एकदम क्विकली लॉन्च पैड से निकल गया वो। और फिर बेस्ट थिंग ये थी कि Skyroot ने अपना ऑनबोर्ड कैमरा के व्यू उस लाइव स्ट्रीम वाले के साथ ये केयर कर रखा था, इंटरेक्ट करके रखा था, तो बीच बीच में प्ले कर रहे थे on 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 board cameras का व्यू, तो वो मज़ा आ गया देख के। उसके बाद रॉकेट spin होने लगा स्लोली। इस पॉइंट पे काफ़ी लोग कंफ्यूज हो गए कि spin क्यों हो रहा है, क्या ये गलती थी, क्या ये ऑन पर्पस था। ये ऑन पर्पस था क्योंकि रॉकेट डिजाइन ही ऐसा है spin होने के लिए। isro ने ये वीडियो इमेज शेयर किया था, आप देख सकते हो वो ब्लू लाइन के ऊपर जस्ट चार होल्स में से आग आती हुई दिख रही है, वो spin मोटर्स है इस रॉकेट के। Skyroot ने कुछ दिन पहले ही वीडियो भी डाला था अपने यूट्यूब पे ऊपर इसका टेस्टिंग करते हुए spin मोटर्स का। चार ऐसे मोटर्स है जो बाहर फेसिंग है और ये रोल करते हैं पूरे रॉकेट को, घुमाते हैं। अब ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये रॉकेट पे कोई एक्टिव स्टेबलाइजेशन नहीं है, इसका नोजल हिलता नहीं, इसके फिन्स हिलते नहीं, इसके ऊपर कोई थ्रस्टर नहीं है। ये रॉकेट को हम घुमा के यानी spin करके स्टेबल करते हैं, इसे spin स्टेबलाइजेशन करते हैं। ये जायरोस्कोप वाला कॉन्सेप्ट है, या अगर आपने बेब्लेड्स वगैरह के साथ खेला है छोटे रहते वक्त तो कैसे घूम के अपने आप सीधा होता है, वो वाला चीज़ आप समझो। तो ये एक काफ़ी ईजी वे है रॉकेट को स्टेबल करने का। उसके बाद लॉन्च चलते गया, रॉकेट ने करीब 89.9 किलोमीटर अपोजी पे पहुंचा। अपोजी मतलब हाईएस्ट हाइट या अपोजी। उनका टारगेट था 80 किलोमीटर, पर उनके ब्रोशर में भी दिखा था 100 किलोमीटर। देखो इंटरनेशनली यूजुअली 100 किलोमीटर इसे स्पेस माना जाता है, बट एनीवेज वो पॉइंट था नहीं, उनका एम 80 था जो उन्होंने किया सक्सेसफुली। अभी फिर आया वो पॉइंट जहाँ पे इस रॉकेट से कुछ निकलने लगा और सारे लोग कंफ्यूज हो गए, कंसर्न हो गए, पर Skyroot की टीम के फेसेस के ऊपर कोई कंसर्न था नहीं उतना। तो फिर पवन ने वो क्लैरिफाई किया कि पवन जो सीईओ है Skyroot के, कि ये जो है वो लोकल मतलब उस एरिया का पील ऑफ है थर्मल प्रोटेक्शन कवर का, और मतलब कोई बड़ी बात नहीं है। एनीवेज रॉकेट अपना काम कर रहा था, आप स्क्रीन के ऊपर टेलीमेट्री वगैरह देख रहे थे, डेटा आ रहा था। बस एक ग्लिच हुआ काइंड ऑफ कि जैसे रॉकेट नीचे आ रहा था 11 किलोमीटर के आसपास वो टेलीमेट्रिक होने लगा, शायद रॉकेट टम्बल कर रहा था तभी, क्योंकि ऑब्वियसली वो बहुत तेज गिर रहा है, या तो वो अर्थ के कर्वेचर के दूसरे साइड गया। वियर्ड ये भी था कि आप राइट में देख सकते हो कि रॉकेट का जो Footage है कैमरा का वो रोलिंग था, वो आ रहा था, पर टेलीमेट्री पता नहीं क्या। एनीवेज वो एनीवेज वो पार्ट इंपॉर्टेंट है नहीं। तो अभी फन फैक्ट क्या है, तो मैंने ऐसे ही कैजुअली पवन को पूछा था कि ये जो आप देख सकते हो, मैंने बोला देखो spin थ्रस्टर्स फायर होते हैं, पर वो रॉकेट कैसे डिसाइड करता है कब spin थ्रस्टर्स को फायर करना है। तो मुझे तो लग रहा था कि कोई होगा एकदम कॉम्प्लेक्स टाइमर मैकेनिज्म वगैरह, तो पवन ने क्लैरिफाई किया कि उन्होंने एक मैकेनिज्म ऐसा इंप्लीमेंट किया कि जब रॉकेट उड़ रहा है वो एक शंट वायर को कट ऑफ करेगा। ये slow motion by the way उसने शेयर किया था पवन ने, उस पर वो शंट वायर को कट ऑफ करेगा जो एक और सिस्टम को सिग्नल करेगा कि वो जो मेन मोटर्स है उसका जो फायरिंग है उसका चार्ज ऑन करे, और जैसे रॉकेट एकदम ऊपर पहुंचेगा एंड पे, जहाँ पे लॉन्च पैड एंड होता है, वो रेलिंग जो है वहां पे उसे करंट पास किया जाएगा जो उन चार थ्रस्टर्स, spin रॉकेट थ्रस्टर्स में पार्क या जो भी उसका मैकेनिज्म है वो चालू करेगा। तो अगर आप देखो स्लो मोशन, लॉन्च पैड के एज के जस्ट ऊपर वो चालू हो जाता है spin थ्रस्टर्स। तो इंटरेस्टिंग है क्योंकि वरना उन्हें अंदर एक्स्ट्रा बैटरीज वगैरह डालनी पड़ती है एक्स्ट्रा करंट के लिए ये spin थ्रस्टर्स फायर करना, और ऊपर से वो पूरी कॉम्प्लेक्सिटी टाइमर्स की। एनीवेज, ज्ञान की गलियारा सबसे बड़ी, जय हिंद जय भारत। अगर हो सके तो सपोर्ट करो इस चैनल को फाइनेंशियली, ज्वाइन बटन दबा के या यूपीआई इस्तेमाल करके Buy Me a Coffee पे। मैं प्रीफर करूंगा स्पॉन्सर्स ना लेना, अगर कम्युनिटी सपोर्ट होगा तो बेस्ट है, राइट, जो है फिलहाल तो। हाँ, special thanks to Manoharan, Kartikeya Deval, Jayam Sharma, Rohit Suvarna, Vutlai Chaitanya, Narayan Prasad, Pradeep Mohandas, Akash Patil, Amit Nambiar, Tanmay Deshpande, Nishant Kumar, Vishal Barot, Pallav Ranade, hydrating, Krupal Patel, Nishant Prajapati और शौनक पेरनी और रजत देशपांडे। Thank you.